नमस्कार किसान मित्रों, मैं नवनाथ जाड़कर, पिंपलखुंटे, तालुका माड़ा, जिला सोलापुर से आपसे ये रूबरू कराना चाहता हूँ कि हमारे खेत में जो है प्याज यानी कांदा, इसकी बुआई होने जा रही है और मैं अभी यहाँ पर देखिए पूरा जो है पौधा उखाड़ के रखा हुआ है और इस पौधे का हम लोग जो है रूट डिपिंग रूट डिपिंग कैसे किया जाता है इसके बारे में ये वीडियो बनाने जा रहा हूँ। मेरे हाथ में जो है ये प्रोडक्ट है वेस्टिज मार्केटिंग की तरफ से Agri 82। वैसे ही ये एक नाम दस काम वाला है, एक अकेली दवा जो है दस काम करती है और ये जो है जड़ें विकसित करती है, ज़मीन का पीएच डेवलप करती है और साथ में ही ये पौधे को ग्रो करने में बहुत हेल्पफुल है। और जो भी घुलनशील तत्व है ज़मीन के वो सारे इसके अंदर पाए जाएंगे आप। और ये देखिए मैं इसको खोलने जा रहा हूँ, अभी मैं इसको खोलने जा रहा हूँ और आपके सामने ये जो है इतना हमने पानी लिया है इस टब में, इस टब में पानी लिया है, इसके अंदर मैं ये जो थोड़ा सा डालूंगा, ये जो Agri 82 का सील तोड़ूंगा मैं और इसको जो है इसके अंदर 10 एम एल डालना है। ये देखिए इसका सील टूट गया। <clears throat> इसके अंदर ये 10 एम एल ये जो है ज़मीन को बहुत ही सहायक ये 10 एम एल का इसके अंदर मिलाया गया और पौधे को बहुत ही ताकत प्रदान करता है, जड़ें रूट विकसित कर देता है। इसमें आपका पौधा कभी भी धीमे गति से ग्रो नहीं करेगा, एकदम तेज़ी से ग्रो करेगा।
अगर इसकी मात्रा आप ज़्यादा डाल देंगे तो क्या होगा ये बताइए।
उसकी जड़ ज़्यादा मात्रा डालेंगे तो वैसे कुछ दुष्परिणाम तो नहीं होगा, लेकिन क्या है कि जितनी ज़रूरत है पौधे को उतना ही डाला जाए तो ये सबसे बेटर चीज़ है। साथ में ये Agri 82 आपने देख लिया, जो एक नाम दस काम, ये अकेला दस काम करता है और ये बहुत ही सस्ता, सौ रुपये में मिलता है और आपकी फसल बहुत तेज़ी से ग्रो करती है। दूसरा चीज़ देखिए, ये जो एग्री प्रोटेक है, ये प्रोटेक क्या करता है, फंगस लगने नहीं देता, जड़ें खराब होने नहीं देता है और कोई कीटाणु वगैरह इसको आकर के पौधे को अगर अटैक कर रहा है तो उसको प्रोटेक्ट करने का काम करता है। वैसे ही ये जो है पूर्णतः जैविक उत्पादन है, मिट्टी को उपजाऊ बना देता है, पौधे की प्रतिरक्षण क्षमता बढ़ाता है, प्रकाश संश्लेषण गति में ये जो काम करता है, पत्तियों में संवहन का विकसित करता है, विभिन्न रोगों से संक्रमण को रोकता है और इसके लिए ये रूट डिपिंग के लिए इस्तेमाल किया जाता है इसको। और रूट डिपिंग के लिए मैंने ये पाउडर फॉर्मेट में आता है और इसको मैं जो है इसके अंदर मिलाने जा रहा हूँ। देखिए थोड़ा सा मैं लिया हूँ इसको, 10 से 20 ग्राम इसके अंदर मिला दिया।
ये पानी के अंदर मिला दिया है। अब इसमें रूट डिपिंग करेंगे हम लोग। थोड़ा सा और मिला देता हूँ ताकि जो है हमारे पौधे की जड़ें तेज़ी से निकल जाए, ग्रो करे और फंगस न लगे। मेन तो प्रोटेक्ट नाम है इसका और ये प्रोटेक्शन देता है पौधे को। ये इसके अंदर रख देता हूँ। फिर मैं ये देख रहे हैं आप एग्री प्रोटेक्ट। अब इसके अंदर तीसरा एक प्रोडक्ट मिलाया जाता है, वो तीसरा प्रोडक्ट एग्री ह्यूमिक। और ये देखिए इस पर जो है एग्री ह्यूमिक आप देख रहे हैं यहाँ हर फसल के लिए ये जो है रामबाण औषधि है, हर फसल के लिए, और ऑर्गेनिक है, केमिकल फ्री है। आपके जो है ज़मीन को बहुत ही फ़ायदा होगा, ज़मीन की उर्वरक क्षमता बढ़ जाएगी। तो ये बहुत ही ज़बरदस्त रामबाण चीज़ है और पूर्णतः ऑर्गेनिक। इसको भी मैं आपके सामने एक प्रमाण इसका भी 10 एम एल इसके अंदर मैं मिलाने जा रहा हूँ। ये देखिए ये एग्री ह्यूमिक ये जो है 10 एम एल मैं इसके अंदर मिलाने जा रहा हूँ। एग्री ह्यूमिक को हमने इसके अंदर डाला हुआ है और इसमें रूट डिपिंग का काम हम करेंगे। ये भी सफ़ेद जड़ों को विकसित करता है और ये बहुत ही लाभदायक है ये पौधों के लिए।
कुठं आहे आता बाहेर
सफ़ेद जड़ों को ये जो है बहुत ही अच्छी तरह से ग्रो कराता है और माइक्रोन्यूट्रिएंट्स प्रदान करता है पौधे को। तो ये एग्री ह्यूमिक हमने इसके अंदर मिलाया है जो वेस्टीज मार्केटिंग की तरफ से आता है और ये वेस्टीज की तरफ से आया हुआ है। इसको मैं ये पूरा जो है मिश्रण इसको घोल बना देता हूँ पूरी तरह से, इसके अंदर घुल जाएगा। अभी इसके अंदर हम लोग क्या करेंगे, जो पौधा हमने उखाड़ा है खेत से जो लगाने के लिए, उसको इसके अंदर डिपिंग के लिए डालूंगा मैं। आप देख रहे होंगे ये पौधे की जड़ें हैं और इस पौधे की जड़ों को हम लोग इसके अंदर डुबा के रखेंगे पाँच मिनट के लिए। इसको ऐसे ऐसे उसके अंदर मैं डुबाने जा रहा हूँ इसको, और ये जड़ें तब तक इसके अंदर, जड़ उपचार इसको कहते हैं, और ये जड़ उपचार हो रहा है, जड़ें मजबूत हो जाएगी। और ये जो है अब लगाने के लिए खेत में रेडी हो गया पौधा। जो भी फंगस वगैरह इसके अंदर अटैक करेगा उसको भी ये पूरी तरह से सुरक्षित कर देगा। ये ऐसी जो है ऑर्गेनिक दवा है, ये केमिकल फ्री, इसके अंदर हमने ये डाला हुआ है और रूट डिपिंग का काम चालू है। जड़ उपचार जिसको बोलते हैं, जड़ का उपचार किया जा रहा है।
काय देऊ
ते द्या पेंड्या द्या दोन चार। ये जो है हम लोग इसके अंदर डुबा रहे हैं।
जरा बा मोठं कसं
ये देखिए इसके अंदर डुबा के रख दिया हम लोगों ने। बस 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 बस, तो ही काढले म्हणजे का पाटीमध्ये लगाने के लिए जाएंगे खेत में। ये तैयार हो गया, डूब डूब गया पूरी तरह से इसके अंदर। और यहाँ देखिए कुछ किसान जो है जानते नहीं कि रूट डिपिंग कैसे करने का। तो ये जो है सबसे सरलतम तरीका है, इसमें कोई मतलब रॉकेट साइंस नहीं है। दस दस एम एल हमने लिया, उसके अंदर भिगाने के लिए डाल दिया गया है। बस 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 बस, इतना एकदम सही तरीके से इसको जो है पाँच मिनट उसके अंदर रखेंगे तो जड़ें पूरी तरह से उसको सोख लेगी और उसके बाद ये जो है जाएगा खेत में जो है लगाने के लिए, और उसके बाद फिर ज़मीन के अंदर बोया जाएगा। ज़मीन के माइक्रोन्यूट्रिएंट्स उसको मिलने शुरू हो जाएंगे तो विकसित करेगा पौधा। धन्यवाद मित्रों, थैंक यू वेरी मच.
इस प्रकार देखिए ये प्याज की जड़ों का उपचार हो गया।
ये हम्म, हम्म, अब इसको खेत में
इसमें अब इसे खेत में लगाया जाएगा। इस तरह से केमिकल में इन जड़ों को डाल करके पाँच मिनट के बाद
केमिकल नहीं है, ये ऑर्गेनिक
खाद में, केमिकल फ्री खाद में इस
आहे का एखादी पाटी?
प्याज की जड़ों को डाल करके इस तरह से निकाल लिया गया और ये केमिकल फ्री हो गई और इसमें फंगस नहीं लगी।
ही घ्या ना, हे बघा ही पाटी घ्या तिकडे।
धन्यवाद सभी को।